रगबीर सिंग बीर दी पुस्तक, सर्व रोग का ओखद नाम दा दूसरा अंग है, जगत सुफना आतम साइंस दे विद्यार्थियां ले, एस साइंस जां इलम नू चंगी तरहां समझन ले, अपने निश्चियां दी बुनियाद बदल नहीं पैंदी है उनू अपने निश्चियां उसे परकार टालणें पैंदे है, जिस परकार के उसनू आतम साइंस दा ज्यान या जगत दी पक्की सच्चाई प्रेरे अगर कोई पुर्ष अपने गल्त निश्चियां नू काइम रखके आतम साइंस नू समझना चाए, तो नू किते न किते जाके ज़रूर निरास्ता ते असंतुष्चता देखनें पैगी आतम साइंस दी वड़ी ते मुढले एक सच्चाई ए है कि जो द्रिष्ट मान जगत सानू ठोस ते सत पास रहा है वो दर असल ठोस भी नहीं ते सत भी नहीं सब द्रिष्ट मान जगत ख्याली मेंटल है ते असात है चिन चिन ते बदल रहा है जगत दे ख्याली होन वासते एक सिरीगुरु ग्रण साबदा ही फैसला नहीं बलके आतम साइंस दे अज तक होए सब साइंस दानांदा विदुवनांदा विचारवनांदे फिलोस्फुरांदा संजा फैसला है के जगत रचना पावे साधी आखनू ठोस ते सची पास दे है पर असल च ख्याली ते चिन चिन ते रांगवटा रही है एस ख्याल दी पुष्टेच हेठां सी सिरी गुरुगरंद साव दे परमाना दे नाल दूसरे दर्मांदे महापुर्खां साइंस दाना फिलोस्फुरां ते कवियां दे परमाने इसले दर्च कर देयां ताके पाठका नू यकीन हो जाए के जगत सची मुची ख्याली है सुपने वांगे ते वह इस निश्ची अनुसारी अगिन हो अपने जीवन दा प्रोग्राम त्यार करने जैसा सुपना रैन का तैसा संसार अगला है टुडोलिम टूंडिम डिठ में नान के जग तुए का त्वलहर अगला पब्बा पर्म मिटावो अपना या संसार सगल है सुपना अगला जग जीवन ऐसा सुपने जैसा जीवन सुपन समानंग साच कर हम गाठ देनी छोड पर्म निधानंग प्रब की सरन उबरे सब कोई गुर्बानी दे उतले पर्माना तो इलावा मशूर हिंदोस्तानी युनानी दे जर्मन आत्मक साइंस्ताना ने भी जग दे ख्याली हों दी गवाई परी है सिरी संक्राचार्या जी अनुसार संसार सब माया तो खाफरे छल है ते मिथ्या है है नहीं पर पास्ता है ए दुनिया असलियत दी नहीं बलके परचावियां दी रची हुई है एक ए प्लैटो ने युनान दे मशूर साइंस्तान दे फिलोसफर ने जर्मनी दे परसिद फिलोसफर कैंट ने कहा है ए दुनिया केवल रूप रंग है असलियत कुछ नहीं शेक्सपियर ने सिरी रामचंदर शेक्सपियर ने कहा है वी आर सच स्टफ्स एज ड्रीम्स आ मेड़ो सिरी रामचंदर जी दे गुरू शिरी वशेष्ट जी जिनानू सिरी गुरुगरं साव विखे गुर्मकता दरजा दित्था गया है ने सिरी रामचंदर जी नूँ उपदेश करद्यान दस्या है कि ये जगत जो पास्ता है सो वास्ता में कुछ उत्पत नहीं हुआ अविचार करके भास्ता है विचार कि ये से नविर्थ हो जाता है जैसे अंधेरे में रसी ही सरब भास्ता है सो परम है जब रोशनी में देखिए रसी में से सरब पाव दूर हो जाता है तैसे अविचार करके जगत भास्ता है और विचार से लीन हो जाता है हजरत गालिब अनुसार हस्ती के मत फ्रेव में आ जायो असद आलम तमाम हलकाई दाम ख्याल है पाव माया जा जगत रचना दे फ्रेव ज ए गालिब ना आई सब जगत रचना के वल ख्यालां दाई जाल है डॉक्टर इकबाल अनुसार राजे हस्ती राज है जब तक कोई महरम न हो खुल गया जब राज महरम के सिवा कुछ भी नहीं पाव माया जा जगत रचना दा पेद तक की काईम है जब तक के नू जानन वला ना होगी जो इस नू जान लवे ता फेर हो दे अपने आत्मा दे सिवा होर कुछ नहीं रहना अज कल दे परसेद डॉक्टर लेक्जेंडर कैनन अपनी पुस्तक इन्विजिबल इन्फिलेंस विच लिख दे हन All things we see are only mind in form and substance पाव जो वस्तु आनू पदारत सानू नजर हों दे है ये रूपते असलियत के वल ख्याली ख्याल हन सिरी मती मेरी एडी बेकर जी लिखते हन God मतलब Spirit creates all through mind and not through matter पाव वैग्रु जी जो जोत हन संसार रचनानों ख्याल दे जरिये बनाओ दे हन माद्दे दे जरिये नहीं सिरी मती मेरी करूली अनुसार माद्दा जो नजर प्याओं दे है वो एक खासालच खलोता होया ख्याल ही है आज कल दे योग दे साइंस तावी सांजा फैसल है के जगत रचना माद्दे दे परमानुआं तो नहीं बलके बिजली दियां सूक्षम लेरां तो बणी है जो गुर्सिक जगत रचनानों ख्याली मननदा आदी ना होगी उन्हों गुर्बानी दे बाकी दे सब सिधांत अर्दाज, सिम्रन, तनमान दियरोपता, रिधियां सिधियां, ब्रह्म ज्यानाद समझन्च कोई दिक्कत नहीं रहेगी आतम साइंस दे पाठका अगे बेंदिये के गुर्तेक बहादजी दे हेटली के शबदाओ, समझ समझ के रोज कई वरी पाठ करया करन ते मन्च जगत रचनादे, सुपना हों दी मुढली सचाईनों द्रिड करन फेर उनादा जिन्दगी सबंदी सारा द्रिष्टी कोना पे गुर्मुखावला हो जाएगा सोरट मेलानों, रे नर, ए साची जीतार, सगल जगत हैं जैसे सुपना, बिनसत लगतना बार रहों बारूपीत बनाई रचपच, रहत नहीं दिन चार, तैसे ही ये सुख माया के उर्जियों कहा गवार अजहू समझ कच्छू बिग्रेव नाहिन, पजले नाम मुरार, कोह नानक, निजमत साधन को, पाख्यो तोहे पुका जगत सुपना है, विशिष्ट योग शिरी रामचंदर जी थे उनादे गुरू शिरी विशिष्ट जी ने दे ब्रह्म ज्यान सबंदी सुआल जुआ, विशिष्ट योग नामक परसिद पुस्तक चिदर्जहन ए पुस्तक कोई 2000 सफे दिया है, पर एदा मूल पाव या खुलासा इथे दर्ज कीता जान दा है, जिस तो पाठका नू यकीन हो जाएगा कि जगत दरसल जागरत सुपने तों, साधे बुजर्गा रिशिया मुनिया नू पता सी, ए इस पुस्तक अनुसार, संसार, सब तो जीव सुख पहुंदाय ते अशुद संकल्पां करके जीव दुख पोग दै, ए जगत जो पासता है, सो वास्तवक कुछ नहीं, उत्पती नहीं हुआ, अविचार करके भासता है, विचार कि ये से निर्विर्थ हो जाता है, जैसे अकाश में नीलता भासती है, सो प्रम करके जब विचार कर देखिये, तब नीलता परतीत दूर हो जाती है, तैसे अविचार करके जगत भासता है, और विचार से लीन हो जाता है, संसार प्रम मातर सिद्ध है, इसको प्रमातर जानकर बिस्मर्ण करना चाहिए, और इसके भटकने का कारण वासना है, वासना करके भटकता फिरता है, जब वासणा का खै हो, तब परमपद की प्राप्ति होती है, जब मन नश्ट हुआ, तब प्रेम कलियान हुआ, वासणा दो परकार की है, एक शुद्ध और दूसरी अशुद्ध, अपने वास्त्विक सरूप के अग्यान से नातम हुआ, तब नाना परकार की वासना उपच्छती है तानवाद